Hello everyone, this is Kritika and welcome to our YouTube channel Rules of Commerce. Last class हमने पढ़ा था कि BRS क्या होता है, तो with continuing with the same chapter आज फिर से हमारा टॉपिक है मेथड ऑफ प्रिपेयरिंग BRS। अब BRS बनाते कैसे हैं, तो हमारा पहला पॉइंट है डेट। पहले तो हम डेट मेंशन करेंगे ना, जैसे हम accounts बनाते थे तो हम क्या करते थे, एज ऑन लिखते थे ना डेट, उसी तरह से हम BRS में भी डेट लिखने वाले हैं, तो हमारा एक पर्टिकुलर डेट होगा। अब नेक्स्ट आएगा बैलेंस। अब BRS जो है दो तरीके से बनता है, या तो हम कैश बुक का बैलेंस लेके बनाते हैं या फिर हम पासबुक का बैलेंस लेके बनाएंगे। हम कैश बुक का अगर बैलेंस लेके बनाते हैं तो कैश बुक अगर डेबिट बैलेंस है, कैश बुक का क्या है, डेबिट बैलेंस है, तो क्या होगा, इसका मतलब क्या होता है कि डिपॉजिट जो है ज़्यादा है, विड्रॉल कम है, तो ये हमारी कंपनी के लिए क्या होगा, एसेट कंडीशन है, ये हमारी कंपनी के लिए एसेट हो जाएगा। अगर कैश बुक का जो हमारा बैलेंस है वो अगर क्रेडिट में है, क्रेडिट बैलेंस है, इसका मतलब क्या है कि विड्रॉल्स ज़्यादा है as compare to deposits, deposit से ज़्यादा हमारा विड्रॉल है। तो जब विड्रॉल ज़्यादा है इसका मतलब है क्या कि वो फर्म के लिए लायबिलिटी है। ये तो आपको याद है ना, कैश बुक जब हम बनाते हैं, हम जब भी कैश बुक की बात कर रहे हैं BRS में तो हम डबल कॉलम कैश बुक की बात कर रहे हैं और हम बैंक बैलेंस की बात कर रहे हैं, उसमें भी जो हमारा बैंक कॉलम है। अगर आप मानिए विड्रॉल हमारा ज़्यादा है और डिपॉजिट्स हमारे कम है तो ये हमारे लिए लायबिलिटी होगी, क्योंकि कैश बुक में होता क्या है, जब भी हम पैसे डिपॉजिट करते हैं तो क्या होता है, बैलेंस इंक्रीज कर रहा है। जब भी हम क्या करते हैं, पैसे अगर विड्रॉ करेंगे तो बैलेंस डिक्रीज कर रहा है। जब डिपॉजिट होता है तो हम डेबिट साइड पे दिखाते हैं, जब हमारा विड्रॉल्स होता है तो हम क्रेडिट साइड पे दिखाते हैं। सेम हम पासबुक के साथ अगर बात करें तो कैश बुक का जस्ट उल्टा चलता है पासबुक। अगर हमारा बैलेंस एज पर पासबुक है, अब पासबुक बैलेंस भी डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। तो अगर डेबिट बैलेंस है इसका मतलब है कि विड्रॉल्स जो है एक्सेस है डिपॉजिट का, डिपॉजिट से ज़्यादा क्या है आपका विड्रॉल्स है, तो ये हमारे फर्म के लिए लायबिलिटी है। अगर क्रेडिट बैलेंस है हमारे पासबुक का तो क्या होगा, बैंक में मतलब पैसे हैं, तो ये हमारे फर्म के लिए एसेट हो जाएगा। ये हमारे फर्म के लिए क्या होगा, एसेट होगा। जब भी हम बोलते हैं कि क्रेडिट बैलेंस है पासबुक का, मतलब ये फेवरेबल सिचुएशन है। यहाँ पे भी डेबिट बैलेंस है, मतलब ये भी फेवरेबल सिचुएशन है। डेबिट बैलेंस और फेवरेबल सिचुएशन कैश बुक में, पासबुक में क्रेडिट बैलेंस और फेवरेबल सिचुएशन।
थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो हमारा प्रिपेयर करना है हमें BRS। Third point में बात करने के पहले हम यहाँ पे देखते हैं कैश बुक। कैश बुक का अगर बैलेंस डेबिटिंग बैलेंस है, डेबिट हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, कैश बुक का बैलेंस इंक्रीज कर रहा है। सेम अगर कैश बुक का बैलेंस क्रेडिटिंग हो रहा है, इसका मतलब क्या है, कैश बुक का बैलेंस डिक्रीज हो रहा है। इसी का जस्ट उल्टा चलता है हमारा पासबुक। lecture 1 से मैं आपको बताती आ रही हूँ, कैश बुक और पासबुक उल्टा चलता है। अगर कैश बुक डेबिट हो रहा है जब हम डिपॉजिट कर रहे हैं तो पासबुक में हम क्रेडिट करेंगे जब डिपॉजिट होते हैं। पासबुक में अगर डेबिटिंग बैलेंस है मतलब डिक्रीज हो रहा है पासबुक का बैलेंस। पासबुक में अगर क्रेडिटिंग बैलेंस है मतलब पासबुक का बैलेंस जो है वो इंक्रीज कर रहा है। अब हम थर्ड पॉइंट पे आ जाते हैं। तो हमारा थर्ड पॉइंट था प्रिपेयरिंग BRS। हमें bank reconciliation statement बनाना है। अब बनाना है तो हम या तो कैश बुक का बैलेंस से बनाएंगे या फिर पासबुक का बैलेंस। तो हमारा पहला ही लाइन होगा as per cash book balance या फिर एज पर पासबुक बैलेंस। जब तक हम ये डिसाइड नहीं कर ले कि हम कैश बुक का बैलेंस से बनाएंगे कि पासबुक का बैलेंस से बनाएंगे, तब तक हमें समझ नहीं आएगा ना कि हमें क्या ऐड करना है और क्या सब्ट्रैक्ट करना है। बैंक स्टेटमेंट, अभी कभी कभी क्या होता है, कोई कोई बैंक क्या करती है ना कि बैंक पासबुक नहीं देके बैंक का स्टेटमेंट दे देती है। तो बैंक का स्टेटमेंट हो या फिर बैंक पासबुक हो, दोनों का मतलब सेम है, जस्ट क्या डिफरेंस है उसके प्रेजेंटेशन में। बैंक स्टेटमेंट जो होगा वो लूज फॉर्म में होता है, जबकि बैंक का पासबुक जो होता है वो बुक फॉर्म में होता है। बस ये एक छोटी सी डिफरेंस है आपको बैंक स्टेटमेंट में और बैंक पासबुक में। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। शायद आपके दिमाग में भी ये बात आ रहा होगा कि हम BRS में रिकॉर्ड क्या करें, BRS हम क्यों प्रिपेयर कर रहे हैं, हमें कैश बुक और पासबुक का बैलेंस मैच कराना है। अगर कोई एक ट्रांजैक्शन है जो सही सही से रिकॉर्ड हुआ है हमारा कैश बुक में भी और हमारा पासबुक में भी, तो क्या हमें रिकॉर्ड करने की ज़रूरत है फिर से BRS में? नहीं, उसे तो हमें कंसिडर करना ही नहीं है जब हम BRS बनाएंगे। जब हम BRS prepare करेंगे तो ऐसा कोई भी ट्रांजैक्शन जो कैश बुक और पासबुक दोनों ही जगह सही सही रिकॉर्ड हो गया है, उसे हमें BRS बनाते वक्त, BRS prepare करते वक्त कंसिडर करना ही नहीं है। तो अब हम कौन सा ट्रांजैक्शन कंसिडर करें? या तो गलती हमारे कैश बुक में होगी या तो गलती हमारे पासबुक में होगी। तो मैंने इसे यहाँ पे नोट डाउन किया है। Correctly recorded transactions in both the books are not considered while preparing BRS. BRS बनाते वक्त ऐसे ट्रांजैक्शन जो सही सही से रिकॉर्ड हो गए हैं पासबुक में भी और कैश बुक में भी, उसे हम कंसिडर नहीं करेंगे। तो अब कौन सी एंट्रीज को हम रिकॉर्ड करेंगे BRS में? तो ऐसी एंट्रीज जो कैश बुक में तो सही सही से रिकॉर्ड हुई है बट पासबुक में सही से रिकॉर्ड नहीं हुई है, या फिर ऐसे एंट्री जो पासबुक में सही से रिकॉर्ड हुई है बट कैश बुक में सही से रिकॉर्ड नहीं हुई है। या हमारा थर्ड कंडीशन हो सकता है इनकरेक्ट अमाउंट। कल मैंने बताया था ना, ये भी तो हो सकता है 10,000 की जगह मैंने उसे 1,000 ही लिख दिया, तो ये भी तो गलती है। या मुझे सोहन को पैसे देने थे, मैंने सुनीता को पैसे दे दिए, तो ये भी तो गलती हुई। तो इस तरह की जितनी भी गलतियां हैं उसे हम क्या करेंगे BRS में, जब BRS prepare करेंगे तो हम ये सारे ट्रांजैक्शन को कंसिडर करने वाले हैं। मतलब आपकी कहीं ना कहीं आपने गलती की है कैश बुक में या फिर पासबुक में, तभी तो आपका BRS match नहीं कर रहा है। टॉपिक है हमारा preparation of BRS। Preparation of BRS starting with cash book balance. मैंने आपको अभी बताया ना कि हम BRS prepare करेंगे या तो कैश बुक बैलेंस है या फिर पासबुक का बैलेंस है। अब कैश बुक का जो बैलेंस है वो डेबिट बैलेंस भी हो सकता है या फिर क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। जब डेबिट बैलेंस होगा तो हमारे लिए फेवरेबल सिचुएशन है। क्यों? क्योंकि डिपॉजिट ज़्यादा है विड्रॉल से। जब अनफेवरेबल सिचुएशन होता है या फिर क्रेडिट बैलेंस होता है मतलब विड्रॉल्स ज़्यादा है। तो अभी हम यहाँ पे सिचुएशन नंबर 1 लेके चलते हैं, that is cash book have debit balance. Debit balance है मतलब फेवरेबल सिचुएशन है। तो अब हमें करना क्या है, जब हम BRS बनाना स्टार्ट करेंगे तो हम क्या करेंगे, पहले हमने BRS बनाना स्टार्ट किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, ईच एंड एवरी एंट्री को पहले हम एनालाइज करेंगे कि कौन सा एंट्री के चलते कैश बुक का बैलेंस इंक्रीज हो गया और कौन सा एंट्री के चलते वो डिक्रीज हो गया। ये हमें पता चलेगा तब तो हम प्लस माइनस करेंगे, तब तो हम प्लस माइनस करेंगे। तो पहले हमें क्या करना है, each entries are analysed, each and every entry को एनालाइज करना है। अब entries that have led to decrease in cash book balance are added to the balance as per cash book. ऐसी एंट्री जिसके चलते हमारे कैश बुक का बैलेंस जो है वो घट गया था, ठीक है, कैश बुक का बैलेंस घट गया था, उसे हम क्या करेंगे, कैश बुक का बैलेंस में ऐड करेंगे। अगर मानिए ये एग्जाम्पल लीजिए, cheque issued but not presented. Cheque issued, जैसे हम चेक इशू करते हैं मतलब क्या हो रहा है, चेक हमने इशू कर दिया तो हम अपने पास से तुरंत क्या करते हैं, कैश बुक का बैलेंस घटा लेते हैं अपने पास। बट यहाँ पे not presented, cheque issued but not presented, तो पासबुक में कुछ एंट्री हुई ही नहीं, तो यहाँ पे तो क्या है, यहाँ आपका बैलेंस घट गया बट पासबुक का बैलेंस अभी भी इंक्रीज है। तो अब हमें इसे सही करने के लिए क्या करना होगा, वापस से इसको ऐड कर देना होगा, वो अमाउंट को हम ऐड कर देंगे। सेम कंडीशन नेक्स्ट सिचुएशन देखिए, entries that have led to increase in cash book balance are deducted from the balance as per cash book. अब ऐसा बहुत सारा सिचुएशन होगा जहाँ पे कैश बुक में अभी भी बैलेंस ज़्यादा बता रहा है बट पासबुक में बैलेंस कम बता रहा है। Bank charges deposited, bank charges debited by bank, bank charges debited by bank. तो क्या हुआ, हमने यहाँ पे तो घटाया ही नहीं कैश बुक में, बट पासबुक में वो सब्ट्रैक्ट हो चुका है। तो कैश बुक का बैलेंस अभी भी आपका इंक्रीज है, बढ़ा हुआ अमाउंट हमें दिखा रहा है। यहाँ पे आपका 800 घटा दिया गया है पासबुक में, जस्ट फॉर एग्जांपल, और यहाँ पे आपको 800 से अभी भी प्लस में है आपका बैलेंस। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बैंक ने जो चार्जेस था वो तो डेबिट कर लिया है, तो आपके पासबुक में वो बैलेंस घट गया, बट कैश बुक में आपने किया ही नहीं एंट्री, तो वो अभी भी 800 का प्लस दिखा रहा है। तो अब हमें करना क्या है, उसे माइनस कर लेंगे, उसे हम माइनस कर लेंगे, और जब माइनस कर लेंगे तो हमें क्या होगा, बैलेंस एज पर पासबुक, क्योंकि हमें लास्ट में करना क्या है, हमें पासबुक का बैलेंस लाना है, पासबुक और कैश बुक का बैलेंस हमें सेम करना है। ये तो हुआ cash book have debit balance. अगर सेम कैश बुक, अब दूसरा सिचुएशन लेते हैं, that is situation number 2, cash book have credit balance. Cash book have credit balance. Credit balance बोले तो अनफेवरेबल सिचुएशन, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, विड्रॉल्स ज़्यादा हैं, आपका विड्रॉल्स ज़्यादा हैं डिपॉजिट के कंपैरिजन में। अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, बीआरएस को प्रिपेयर करेंगे, ईच एंड एवरी एंट्री को फिर से एनालाइज करेंगे कि कौन से एंट्री के चलते हमारा बैलेंस इंक्रीज हो गया, कौन सा एंट्री के चलते बैलेंस डिक्रीज हो गया। जो भी एंट्री के चलते हमारा बैलेंस डिक्रीज हुआ होगा उसे हम प्लस कर देंगे कैश बुक पे, कैश बुक का जो बैलेंस होगा, और जिसके चलते हमारा बैलेंस जो है अभी इंक्रीज दिखा रहा है उसे हम फिर से घटा देंगे। घटा देंगे तो क्या होगा, हमें पासबुक का बैलेंस के बराबर हमारा कैश बुक का बैलेंस भी हो जाएगा। सिंपल आपको करना क्या है, पासबुक का बैलेंस जितना है उतना आपको अपने कैश बुक का भी बैलेंस करना है। अब कैश बुक का बैलेंस करना है तो कुछ ना कुछ तो आपने गलती की है। कैश बुक जब हम बीआरएस बना रहे हैं कैश बुक का बैलेंस लेके, कैश बुक का बैलेंस लेके बना रहे हैं, तो गलती मतलब आपको कैश बुक में ही कुछ ना कुछ प्लस माइनस करना होगा। तो आपने जो गलती से माइनस कर दिया है उसे फिर से प्लस कर लीजिए, और आपने गलती से जिसे प्लस कर लिया है उसे फिर से माइनस कर लीजिए, तो क्या होगा, आपका पासबुक का जो बैलेंस है उसके अकॉर्डिंग आपका कैश बुक का भी बैलेंस आ जाएगा। तो ये था हमारा कैश बुक का डेबिट बैलेंस से कैसे होगा और कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस से क्या होगा। मैं थ्योरी पोर्शन पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रही हूँ क्योंकि अगर आपको थ्योरी समझ आ गई, आपको ईच एंड एवरी पॉइंट समझ आ गया, तो जब हम न्यूमेरिकल्स बनाएंगे तो आपके लिए काफ़ी आसान होगा। शायद मेरे लिए भी बहुत आसान होता, मैं डायरेक्टली एक बार बता दिया कि BRS का चैप्टर है, हमें पासबुक और कैश बुक करना है और हम सीधा जंप कर जाते हैं न्यूमेरिकल्स पे। बट मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, मैंने each and every theory part को कवर किया है सो that आपको थ्योरी नॉलेज भी हो जाए। अब तो हमारा MCQ pattern है एग्ज़ाम का, तो ये सारी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ फोकस कीजिए और फिर हम न्यूमेरिकल पे स्विच करेंगे। न्यूमेरिकल्स तो हमें सॉल्व करना ही है। जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, आपको कॉन्सेप्ट BRS का क्लियर हो जाएगा, तो आप 100% मेरा गारंटी है कि आप बिना बताए बिना समझाए भी आप BRS पक्का सॉल्व कर लेंगे। तो इसलिए patiently each and every concept को क्लियर कीजिए। इसीलिए मैं बहुत धीरे धीरे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करा रही हूँ, आपको ईच एंड एवरी लाइन पे फोकस किया है मैंने। I hope आपको समझ आ रहा होगा। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आपको करना क्या है, आपको कमेंट सेक्शन में पूछना है या फिर इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली DM करना है। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, मैं सारे नोट्स का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। और गुड न्यूज़ ये है कि rules of commerce हमारा इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी है, आप वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा preparation of BRS as per passbook. अभी हमने आपको बताया कि कैश बुक बैलेंस लेके हमें BRS बनाना था। अब हम क्या करेंगे, पासबुक का बैलेंस लेके BRS बनाएंगे। अब जब हम पासबुक का बैलेंस लेके बना रहे हैं तो उसका भी बैलेंस डेबिट में हो सकता है या फिर क्रेडिट में हो सकता है। पासबुक का क्रेडिट बैलेंस होता है हमारे लिए फेवरेबल और पासबुक का डेबिट बैलेंस होता है अनफेवरेबल। कैश बुक में क्या होता था, डेबिट बैलेंस फेवरेबल होता था और क्रेडिट बैलेंस अनफेवरेबल होता था। तो हमने किया पासबुक का भी बैलेंस डेबिट हो सकता है या फिर क्रेडिट हो सकता है। तो अभी हम पहला सिचुएशन लेके चलते हैं, पासबुक have credit balance, मतलब ये सिचुएशन हमारे लिए फेवरेबल है। क्या करना है, BRS हमें स्टार्ट करना है, सारी एंट्रीज को एनालाइज करना है कि क्यों, किसके चलते प्लस हुआ माइनस हुआ, किसके चलते हमारा पासबुक का बैलेंस इंक्रीज कर गया या फिर डिक्रीज कर गया। सिंपल सी बात है, एंट्रीज को आप पहले एनालाइज कीजिए। अगर आपने उसे माइनस कर दिया है तो प्लस कर लीजिए, आपने उसे अगर प्लस कर लिया है तो माइनस कर लीजिए। अगर आप ऐसे एडजस्टमेंट कर लेते हैं तो आपका बैलेंस जो है वो कैश बुक के जैसा आ जाएगा, मतलब आपका कैश बुक और पासबुक का बैलेंस सेम हो जाएगा।
हमारा नेक्स्ट सिचुएशन है कि passbook have debit balance. Passbook का क्या है? डेबिट बैलेंस है। अगर डेबिट बैलेंस रहेगा तो सिचुएशन हमारे लिए अनफेवरेबल होगा। सिचुएशन क्या होगा? अनफेवरेबल होगा। फिर से हमें BRS start करना है, सारी एंट्रीज को एनालाइज करना होगा और entries that have led to decrease in overdraft passbook balance are added to the balance as per passbook. मतलब यहाँ पे भी मैंने जो माइनस कर लिया है गलती से उसे प्लस कर दीजिए, जो प्लस कर दिया है उसे माइनस कर दीजिए। Entries that have led to increase in overdraft passbook balance are subtracted from the balance as per passbook. तो इस तरह से अगर हम एडजस्टमेंट कर लेते हैं तो हमारा कैश बुक का बैलेंस और पासबुक का बैलेंस मैच कर जाता है। तो ये था हमारा BRS कैसे बनाते हैं। BRS हमारा बनता है या तो कैश बुक का बैलेंस लेके या फिर पासबुक का बैलेंस लेके। कैश बुक का बैलेंस लेंगे तो कैश बुक का भी बैलेंस डेबिट में हो सकता है या फिर क्रेडिट में। पासबुक का भी सेम डेबिट में हो सकता है या फिर क्रेडिट में हो सकता है। एक सिंपल लाइन में आपने जिसे गलती से प्लस कर दिया है उसे माइनस कर लीजिए, आपने जिसे गलती से माइनस कर लिया है उसे प्लस कर दीजिए, तो क्या होगा, कैश बुक और पासबुक का बैलेंस मैच कर जाएगा। कैश बुक और पासबुक का बैलेंस मैच कर जाएगा। I hope आपको समझ आ रहा होगा। That's all for today. Bye bye बच्चों, keep learning, keep hustling and don't forget to like, share and subscribe and do hit the bell notification icon to get the latest update. Follow Rules of Commerce on Instagram and Facebook too. Bye bye, take care.